Hello friends, I am Pratibha and again welcome to teaching channel. आज का जो हमारा B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर का नेक्स्ट टॉपिक होने वाला है वो है fundamental Duties, यानी कि हमारे जो मौलिक कर्तव्य हैं उनके ऊपर आज का हमारा वीडियो होने वाला है। ठीक है, इसे आप एज अ असाइनमेंट भी प्रिपेयर कर सकते हैं, इसलिए हमने प्रॉपर फॉर्मेट जो है वो एक असाइनमेंट की तरह ही अपना जो इस वीडियो में रखा हुआ है। ठीक है, इससे पहले हमने fundamental rights के बारे में अपना जो प्रीवियस वीडियो है वो हमने अपने चैनल में अपलोड कर दिया है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप उसे जस्ट चेकआउट कर सकते हैं, लिंक जो है हम उसका डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। ठीक है, तो वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास ही पड़े बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि जब जब भी हम वीडियो डालें आपके पास नोटिफिकेशन ईजिली और सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो आपको कहीं ना कहीं पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ उसे ज़रूर शेयर करें। ठीक है, तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं fundamental Duties के बारे में आज, यानी कि मौलिक कर्तव्य हमारे क्या-क्या हैं, ठीक है, जो हमारे संविधान की तरफ से हमें प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो यहाँ पे जब भी आप किसी भी चीज को एक्सप्लेन करोगे तो उसके राइट साइड पे आपको जो है अपना जो है उसके उसी के उससे रिलेटेड जो है पिक्चर जरूर पेस्ट करना है। ठीक है, बात करते हैं मौलिक कर्तव्यों की, यानी कि fundamental Duties. ठीक है, इसका जो उल्लेख है वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन क एवं भाग चार क में किया गया है। ठीक है, वर्तमान में जो मौलिक कर्तव्य है उनकी संख्या जो है वो ग्यारह है। पहले दस हुआ करती थी, अब जो है ये ग्यारह हो चुकी है। ठीक है, अर्थात ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं जिनका पालन करना प्रत्येक भारतीय नागरिक का कर्तव्य है। ठीक है, इससे पहले का जो हमारा टॉपिक था वो fundamental rights के ऊपर था, मतलब हमें कुछ अधिकार मिले हुए थे देश के अंदर रहने के लिए कि मतलब हम जो देश के अंदर रहते हैं तो हमारे पास कुछ राइट्स हैं। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है कि ये कुछ कर्तव्य भी हमें फॉलो करने होते हैं जब हम किसी देश के अंदर रह रहे हैं। ठीक है, ये जो हमारे ग्यारह कर्तव्य हैं ये इंडिया के अंदर रहने वाले कर्तव्य हैं। ठीक है, कि जो हमारा भारत देश है उसके अंदर हम रहते हैं तो हमारे कौन-कौन से कर्तव्य है जिन्हें हमें फुलफिल करना चाहिए, जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए एक तरफ से। ठीक है, ये हमारे कर्तव्य हमें ये करने ही पड़ेंगे। मौलिक कर्तव्यों में उन समस्त बातों को जोड़ा गया है जो राष्ट्र की भावना एवं संप्रभुता को बढ़ावा देते हैं। ठीक है, तो कौन-कौन से हैं वो मेन यहाँ पर देख लेते हैं कुछ कि भारतीय मौलिक कर्तव्यों में संविधान का पालन करना, तिरंगे का सम्मान, राष्ट्रगान के प्रति आदर सम्मान का भाव रखना एवं सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करने जैसे विचारों को सम्मिलित किया गया है। ठीक है, कि मतलब इस देश के अंदर रह रहे हैं तो इस देश की जो भी सार्वजनिक संपत्ति है जिस पर जो है सरकार की तरफ़ से खर्चा करा गया है, ठीक है। जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है उसका सम्मान करना, हमारे राष्ट्रगान का सम्मान करना, देश के जिन जिन लोगों ने देश को आज़ाद कराने में अपना, अपनी भूमिका निभाई, उन लोगों का सम्मान करना, ठीक है, उनकी तस्वीरों का सम्मान करना, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारा कर्तव्य है, ठीक है, ये हमें कर्तव्य के तौर पे दिए गए हैं संविधान में कि आपको इन चीज़ों का सम्मान करना होगा, ठीक है, जो सार्वजनिक संपत्ति है उसकी रक्षा करनी ही होगी। मतलब ऐसा नहीं है कि आ, सरकार ने कहीं पे कोई बल्ब लगाया और चार दिन में देखा तो वो चोरी हो गया या किसी ने फोड़ दिया गुस्से में, है ना, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो इसलिए क्या है, ये हमारे मौलिक कर्तव्य है कि जो हमारी सार्वजनिक संपत्ति है उसका भी हमें ध्यान रखना चाहिए, ठीक है, अपनी ही प्रॉपर्टी के तरह। नेक्स्ट देखते हैं, ठीक है, यहाँ पे जो मेन चीज़ है जो एग्ज़ाम में ज़्यादातर पूछी जाती है कि कौन सी समिति थी उस समय जब ये संशोधन किया गया, तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर संविधान के बयालीसवें संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में यहाँ पर जोड़ा गया था, ठीक है। और जो हमारा जो संविधान के मौलिक कर्तव्य हैं वो कहाँ से लिए गए हैं, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि बहुत बार पूछा जाता है। तो ये रसिया से लिया हुआ है, ठीक है, रसिया के संविधान से लिया हुआ है। जो हमारा fundamental Duties थी वो जो है अमेरिका से ली हुई थी, ठीक है, वो मैंने आपको कम्युनिटी टैब पे पूछा भी था वो क्वेश्चन। थर्ड है, इसे भाग चार कौस में अनुच्छेद इक्यावन कौ के तहत रखा गया है, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ये तीन चीजें जो लगभग एग्जाम में पूछी जाती हैं। नेक्स्ट देखते हैं, तो यहाँ पे मौलिक कर्तव्य कौन कौन से हैं हमारे मौलिक कर्तव्य, उनको एक बार हम देख लेते हैं। और साइड में आपको इस तरीके से पिक्चर भी पेस्ट करना है, जो जिस भी मौलिक कर्तव्य से रिलेटेड आपको पिक्चर मिल सकता है उससे रिलेटेड आपको पिक्चर पेस्ट करना है, ठीक है। B.Ed के असाइनमेंट में आपको ये चीजें बहुत ध्यान रखनी होती हैं कि आपको उतनी ही क्रिएटिविटी भी दिखानी होती है अपने असाइनमेंट के अंदर। तो यहाँ पे हमारे जो ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं वो कौन कौन से हैं यहाँ पे देख लेते हैं। फर्स्ट है इसमें, प्रथम कर्तव्य यह है कि समस्त भारतीय नागरिकों को संविधान का आदर सम्मान करना होगा और साथ ही उनको सर्वमान्य मानकर उसका पालन करना होगा और इसके साथ तिरंगा व राष्ट्रगान का भी उन्हें आदर सम्मान करना होगा। तो ये फर्स्ट हमारा मौलिक कर्तव्य है। सेकंड जो मौलिक कर्तव्य है वह है जिन गौरवपूर्ण व्यक्तियों के कार्यों ने हमें आजादी दिलवाई एवं भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में जिन्होंने अपना बलिदान दिया उनका आदर सम्मान करना, ठीक है। जैसे मैंने इससे पहले ही बताया, जिन भी लोगों ने हमारे देश को आजाद कराने में अपनी भूमिका दी है उन लोगों का हमें सम्मान करना, ये भी हमारा एक कर्तव्य है। थर्ड जो इसमें पॉइंट है, राष्ट्र की एकता, अखंडता और संप्रभुता की रक्षा करना और उसका आदर एवं गौरवपूर्ण सम्मान करना, ठीक है। फोर्थ पॉइंट इसमें है राष्ट्र की विचारधारा और राष्ट्र के आदर्श मूल्यों की रक्षा करना, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें भारतीय संस्कृति का संरक्षण कर उसे बढ़ावा देना। तो ये पाँच पॉइंट यहाँ पर हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं, भारतीय संस्कृति, अपनी संस्कृति का भी संरक्षण करना, ये भी जो हमारा एक जो है मौलिक कर्तव्य है। सिक्स्थ इसमें है प्रत्येक नागरिकों को एक समान आदर एवं सम्मान देना एवं उसको प्राप्त अधिकारों का सम्मान करना। नेक्स्ट है इसमें प्राकृतिक संपदा का संरक्षण करना और उसकी वृद्धि हेतु अनेकों प्रयत्न करना। एट्थ पॉइंट इसमें है वैज्ञानिक मानक मानदंडों को अपनाना और राष्ट्र के विचार विकास हेतु नवीन ज्ञान के क्षेत्र में वृद्धि करना। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे है भारतीय सार्वजनिक संपत्ति की प्रत्येक परिस्थिति में रक्षा करना, उसे हानि ना पहुंचाना। नेक्स्ट है इसमें टेंथ पॉइंट, राष्ट्र के विकास हेतु सामाजिक कार्यों में अपना योगदान देना। ठीक है, यहाँ पे विकास हेतु बोला गया है कि विकास हेतु अगर कोई सामाजिक कार्य आपके जो है अगल बगल या आपके जो स्टेट में चल रहा है तो उसमें आप अपना योगदान दे सकते हैं। इलेवेंथ पॉइंट इसमें है, यह प्रत्येक माता पिता का उत्तरदायित्व हुआ कि वह अपने बच्चों को प्राथमिक निःशुल्क शिक्षा यानी कि छह से चौदह वर्ष के बीच में जो प्रोवाइड करवाई जाती है वो जरूर प्रदान करें। तो ये हमारे ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं जो कि हमें प्रोवाइड करवाए गए हैं हमारे संविधान द्वारा। ठीक है, तो आई होप गाइस कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करते रहें। Thank you so much.